नमस्कार दोस्तों, आपको आप थोड़ा सा आइए दोस्तों, आपको जो बारकोड जब भी प्रिंट करते हैं इस तरीके से अनइवन प्रिंट यानी प्रॉपरली देखो, ये देखो बीच में प्रिंट हो गया, तो इस तरीके से दिक्कत आ रही है। मैंने एक प्रिंट और करके दिखा रहा हूँ, देखिएगा। देखो मैंने प्रिंट कर रहा हूँ, देखो ये इस तरीके से बहुत बड़ा लंबा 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 लंबा, देखिए ये आपने किस तरीके से सोल्व कर सकता है, किस तरीके से सेट कर सकता है, मैंने ये वीडियो में पूरा दिखा देता हूँ। देखो हमारा ये जो छोटा सा प्रिंट है दोस्तों, ये नहीं, ये जो ये जो प्रिंट दिखाई दे रहा है आपको बारकोड के लेवल का, वो प्रॉपरली एक स्टिकर में आना चाहिए था, ये नहीं ये स्टिकर के अंदर एक एक स्टिकर में आना चाहिए, लेकिन इस तरीके से आ जा रहा है। तो इसको सेट करने के लिए वेरी सिंपल ट्रिक है दोस्तों, यानी दो तीन तरीके होती है उसको सेट करने के लिए। अगर इस तरीके से आ गया तो वेरी सिंपल, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ। जो भी प्रिंटर ड्राइवर आपको आपने इंस्टॉल किया उसी की वजह से प्रिंटर आया, करेक्ट, ये प्रिंट आया हुआ है, ठीक है। तो प्रिंटर ड्राइवर में हमने थोड़ा सा टेस्ट यानी सेटिंग करना पड़ता है। जो भी सॉफ्टवेयर हो आपका, कोई भी सॉफ्टवेयर हो, Billing Software, तो उसी में से बेसिकली इश्यू आती है। तो आपको क्या करना है, जैसा प्रिंट बटन जो दबा रहे हैं, जो भी प्रिंट कमांड दे रहा है, तो इस तरीके से जो विंडो आती है, आप देखें कोई भी प्रिंट करने के टाइम इस तरीके से विंडो आती है। आप क्या करिएगा, आपका कौन सा BARCODE printer का ड्राइवर कौन सा है उसको मात्र सेलेक्ट करिए इस तरीके से, जो भी है। ये मैंने इस तरीके से जो सेलेक्ट करता है ना, आपको देखिए है ना, मेरा जो प्रिंटर यही है दोस्तों, ये जो है, तो आपको ये प्रिंटर सेलेक्ट करिए, आपको इसको जाइए प्रेफरेंसेस में चला जाइए दोस्तों, प्रेफरेंसेस में ये ये प्रिंटर का प्रेफरेंसेस है, ठीक है जी। तो इसमें क्या है, अभी करंटली प्रॉब्लम क्या चल रहा है, देखिए यूजर ये जो ये साइज में प्रिंट जा रहा है, इसलिए हमको जानना है ये पेपर का फर्स्ट ऑफ ऑल आप स्केल लगा करके मापिंग करिए, इसका विड्थ कितना है और इसका हाइट कितना है, लंबा कितना, चौड़ा कितना, जो भी है आप उसको मेजरिंग कर दीजिए, यानी this one and this one. चलिए आपको दो ऑप्शन है उधर, देखो यहाँ आपको एक न्यू करके क्रिएट कर सकता है एक नया टेम्पलेट जो भी है, उसमें आपने ये डिफाइन करना चाहिए ये डाई कट लेवल है या कंटिन्यूस स्टिकर है, दो टाइप का आती है। ये जो स्टिकर है ना, जो डाई डाई कटिंग करके बीच बीच में एक एक स्टिकर डाला हुआ है, इसको कहता है डाई कटिंग। आपने डाई कटिंग लेवल सेलेक्ट कर दिया है ना, इसको आपने B R C O bar code, इसका 50 एम एम विड्थ है, 50 इंटू ट्वेंटी फोर, ये मात्र मैंने आइडेंटिफिकेशन के लिए लिखा हुआ है अभी, लेकिन आपने एक्चुअल डायमेंशन यहाँ डालना है। ये देखिए इधर, ये देखो 50 एम एम, किसी किसी कंप्यूटर में इंचेस में आती है तो आपने 2 इंचेस बाई 1 इंच लिखना है। अभी मेरे कंप्यूटर में एम एम दिखाई दे रहा है, इधर देखिए एम एम, एम एम करके यूनिट है इसका, तो इसमें एम एम में लिखा हुआ मैंने 50 एम एम इसका ये वाला, पहले वाला ये, और जो भी डायमेंशन कहीं भी लिख, लिखता ना, पहले फ्लैट उसके बाद ये वाला खड़ा वाला।
और ये जो मार्जिन वगैरह जो भी डिफॉल्ट आती है आप ऐसे ही रखिए, कुछ नहीं करो, ओके करिए। इसके बाद और एक काम करना दोस्तों, ये देखो यहाँ एक चीज खेल बैठा हुआ है, देखिए स्टॉक। इसमें आपको देखना पड़ेगा, इधर देखो कंटिन्यूस एक है क्या है, आप इसको सीधा, ये एक्चुअली कंटिन्यूस स्टिकर नहीं है, ये लेबल विथ गैप्स है, है ना, लेबल विथ गैप्स क्या है ना, लेबल के बीच में करीब दो एम एम या तीन एम एम का गैप है। और दूसरा और एक लेबल आती है लेबल विथ मार्क्स, एक छोटा सा वेरी लाइट लाइन आती है। चलिए अब लेबल विथ मार्क्स या गैप्स हमने सेलेक्ट कर दिया, ठीक है जी, वो ऑटोमेटिकली इधर गैप कुछ आती है, आपने कुछ मत कीजिए उसको। और यहाँ देखो टर्म थर्मल ट्रांसफर है, डायरेक्ट थर्मल नहीं है। आ, ये यहाँ भी आपको ऑप्शन आती है थर्मल ट्रांसफर और डायरेक्ट थर्मल। डायरेक्ट थर्मल क्या होती है, बगैर रिबन में प्रिंट जो होती है, यानी ये वाला जो रिबन का बिना प्रिंट होती है, ये ये देखो आपको बिल प्रिंटर जो प्रिंट किया हुआ है, ये देखो ये डायरेक्ट थर्मल है। इसका प्रॉब्लम क्या है, ये तीन चार दिन के बाद ये प्रिंट उड़ जाती है, ये बिल प्रिंटर में प्रिंट किया हुआ है। चलो ये जो रिबन डाल के जो प्रिंट करता है ना, इसका लाइफ बहुत बढ़िया है, तीन चार साल पाँच छः साल इसको प्रिंट रुकता है। जैसा आपको गारमेंट्स वगैरह बिजनेस करती है, आपको इस तरीके से प्रिंटर चाहिए जो रिबन डाल के प्रिंट करता है, थर्मल ट्रांसफर। चलिए इसको थर्मल ट्रांसफर सेलेक्ट कर दिया। अच्छा, डायरेक्ट थर्मल का और एक चीज़ मैं बताता हूँ। डायरेक्ट थर्मल में जो कैसा प्रिंट होता है, ये फॉर एग्जांपल ये जो प्रिंटर है ना जी, जहाँ जहाँ हीट होता है उधर काला होता है, ये पेपर का टेक्नोलॉजी है सिर्फ। और ये जो पेपर क्या है, ये नॉर्मल पेपर ही है, यहाँ से जो कार्बन काला वाला जो कार्बन है ना जी, हीट होकर के इसमें चिपक जाती है, है ना, दोनों में बहुत जमीन आसमान का फर्क है, है ना। चलिए इसको हमने थर्मल ट्रांसफर कर दिया और direct label with gaps select किया हुआ है और ओके किया है, अप्लाई किया हुआ है। अभी एक बार मार के देखेंगे किस तरीके से आ रहा है। देखिए, अच्छा थोड़ा सा हल्का सा ऊपर है। अभी हमने और एक दो तीन कंटिन्यूस कॉपी डाल देते हैं। चलिए ये देखो बराबर आ चुका है। और देखिए अब इसमें एक और प्रॉब्लम आया हुआ है, देखो इसको थोड़ा सा हल्का सा क्वालिटी का फर्क है। ये देखो थोड़ा सा मतलब ये जो Raintech Software Limited है, यानी सॉफ्टवेयर कंपनी है और इंडिया का सबसे बड़ा एडवांस टेक्नोलॉजी Billing Software बनाता है Raintech Software Billing Software. और ये देखो इसका लाइन थोड़ा सा और क्वालिटी मजबूत चाहिए, उसके लिए तरीका है दोस्तों। ये देखिए यही आपको इसको यानी BARCODE printer सेलेक्ट करिए, प्रेफरेंसेस में चला जाइए दोस्तों। यह एक ऑप्शन आपको और मिलती है, देखो ये ऊपर यह ऑप्शंस बोल के मिलती है, यूज करंट प्रिंटर सेटिंग्स, है ना। इसको अनटिक करके यहाँ देखो एक ऑप्शन मिलती है आपको स्पीड। ये प्रिंटर का जो बाहर आने वाला जो यानी स्पीड होती है ना, वो हमने थोड़ा सा कम करना पड़ेगा। हमने अभी 101 एम एम पर सेकंड है उसका स्पीड जो है, उसका हमने सबसे कम वाला डाल दिया, ओके कर दिया और अप्लाई कर दिया और प्रिंट कर दिया। देखो अभी हल्का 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 स्लोली आ रहा है। अभी दो, देखो आपको प्रिंटिंग में और यानी क्वालिटी बढ़ गया। ये देखिए दोस्तों, इतना मतलब मजबूत क्वालिटी आया हुआ है। देखिए और प्रिंट करके दिखा रहा हूँ मैंने। और इसको डार्क अगर करना है तो भी कर सकते हैं आपने, मैं करके दिखा रहा हूँ आपको। देखिए आप इस सॉफ्टवेयर में आइए दोस्तों, ये देखिए इधर, फिर अगर देखिए इधर प्रेफरेंसेस में और चला जाइए आपने, और ये ऑप्शंस में चला जाइए। देखो इधर ऑप्शंस, ये जो काला वाला जो है ना डार्कनेस, इसको थोड़ा सा और बढ़ा सकता है आपको, ज़्यादा मत बढ़ाओ, थोड़ा सा, या बारह तक कर दीजिए बस, है ना। नॉर्मली बाय डिफॉल्ट आठ में आता है। ये देखो और शार्प है ना, और एक्सट्रीम शार्प में आ चुका है। मैंने इसको कट करके ना थोड़ा सा लाइट में लेके जाता हूँ। देखो ये देखिए दोस्तों, यानी एक्सट्रीम शार्प, यानी उसका ऊपर जो रिबन है ना एकदम जैसा स्क्रीन प्रिंट जैसा कि इस तरीके से हाई डेप्थ में प्रिंट हो चुका है। आपको इस तरीके से हाथ हाथ ऊपर करेंगे ना, आपको महसूस हो जाएंगे हाँ इसका ऊपर कुछ प्रिंट आ चुका है बढ़िया तरीके से। इस तरीके से आपको यानी देखो एक्सट्रीम शार्पनेस है आपको आपको दिखाई देती है ना, शार्प बोले तो एक, एक, एकदम शार्प। और पहले वाला जो प्रिंट है उसमें से आपको फर्क दिखाई देंगे। देखो ये पुराना वाला है और ये नया वाला, देखो कितना अंतर है। देखो ये वाला थोड़ा सा आपको और डेप्थ में है और शार्प में है, आपको किसी तरह दिक्कत नहीं है। मैंने ये क्यों दिखाई है जो टेक्नोलॉजी आपको, जैसा आपने ज्वेलरी टैग्स वगैरह प्रिंट करता है ना, आप इस तरीके से स्पीड कम करके करवा दीजिए, आपको एकदम बढ़िया चलेंगे। ठीक है जी, thank you so much for watching this video. Thank you, धन्यवाद, बाय बाय।